Hey everyone, welcome back to my channel recipes at random. चलिए आज बनाते हैं ना बिल्कुल जो बरसात के मौसम में, सावन के मौसम में जो अनरसे मिलते हैं ना, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है ये खाने में। मतलब चावल का एक करारापन होता है, अंदर से एक चावल की सॉफ्टनेस होती है, लेकिन इसको बनाने का जो ट्रेडिशनल प्रोसेस है ना, वो बड़ा ही लंबा है। चावल को पता है तीन से चार दिन तक भिगाया जाता है और रोज़ पानी को चेंज किया जाता है, फिर चावल को ड्राई करके उसको ग्राइंड करते हैं, फिर उसके बाद भी एक लंबा प्रोसेस है। लेकिन आज मैं लेकर आई हूँ बिल्कुल वो शॉर्टकट वाला प्रोसेस, जिससे मतलब आप बनाओ, ये देखो बाहर से करारे हैं, अंदर से बिल्कुल बढ़िया सॉफ्ट है, तो इसे ट्राई करना आपको काफ़ी पसंद आएंगे। इसे बना करके एक बार रख लो, हफ्ते बड़े आराम से दस बारह दिन तक आप खा सकते हो। तो ले लिया है मैंने एक पैन, उसमें डाल रही हूँ दो कटोरी पानी। कोई भी एक कटोरी सेट कर लो, उसी कटोरी से आप नाप लो। तो मेरी ये वाली कटोरी जो है एक कप का मेजरमेंट के बराबर है, उसी कटोरी से मैं नाप करके डाल रही हूँ एक कटोरी भर के चीनी। अच्छा, चीनी जब अच्छे से घुल जाए इसमें, अच्छा चीनी बिल्कुल आप जानते हो अनरसे जब खाते हैं तो हल्के मीठे रहते हैं, बस वैसे ही मिठास इसमें आएगी। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा पसंद है तो चीनी अपने अकॉर्डिंग बैलेंस कर लेना, ठीक है। उसके बाद डाल रही हूँ इसमें चावल का आटा। जब पानी बॉईल होने लग जाए तब चावल का आटा डालना। तो दो कटोरी भर के ही मैं चावल का आटा यूज़ कर रही हूँ। ये मार्केट वाला चावल का आटा है, घर का चावल का आटा नहीं है। घर में चावलों को ग्राइंड करने से आटा नहीं बनेगा, इसलिए कोशिश भी मत करना, ठीक है। आप चावल को कितना भी ग्राइंड करोगे आटा जैसा वो टेक्सचर नहीं आता, वो सॉफ्ट टेक्सचर नहीं आ पाता, तो इसलिए मार्केट वाला चावल का आटा यूज़ कर लेना, ठीक। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। फिर इसे मैं दो मिनट के लिए कवर कर दूंगी कि स्टीम जो है ना अच्छे से आटे में सब जगह अच्छे से लग जाए, बस दो मिनट के लिए खाली। उसके बाद हटा दिया इसको, फिर से एक बार मिक्स कर लो अच्छे से और बस गैस को आपने ऑफ कर देनी है। ज़्यादा आपने इसे कुक नहीं करना बहुत देर तक, ठीक है। ये ये प्रोसेस मतलब चावल के आटे के साथ करना होता है, गर्म पानी के साथ, ठीक। उसके बाद मैं इसे निकाल लूँगी एक बड़ी प्लेट में, जिससे ये जल्दी से ठंडा भी हो जाएगा। ये देखो अभी तो धुआं निकल रहा है, देखा कितना गर्म है। तो इसे आप बना करके रख सकते हो, बच्चों के मतलब बच्चों को छोटी मोटी भूख लगती है ना, तब भी वो फटाफट खा सकते हैं। शाम को एज ए स्नैक खा सकते हैं, स्पेशली इस मौसम में ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो इसमें ज़्यादा जो ये मैं रेसिपी बता रही हूँ ना, इसमें बहुत ज़्यादा आपको चीज़ें भी नहीं चाहिए। बस इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच घी, तो देसी घी का मैं यूज़ कर रही हूँ, दो चम्मच डाल दिया है मैंने। उसके बाद इसे हम अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। काफ़ी समय ये गर्म है, तो मतलब मैं उंगली लगा रही हूँ तो ये काफ़ी गरम गरम लग रहा है मुझे बीच बीच में। ये देखो इस तरीके से मैं बस हल्का सा इसको बस, और इसको आपने बहुत ज़्यादा मल मल के, जैसे आप रोटी का आटा लगाते हो, पूड़ी का आटा लगाते हो, उस तरीके से गूंथना नहीं है। बस इसको आपने खाली कंबाइन करना है, पास पास लाना है पूरा, और ये बहुत आराम से आ जाएगा। बहुत ही सॉफ्ट आटा बनकर रेडी होता है, क्योंकि हमने गर्म पानी यूज़ किया है ना।
उसके बाद डाल देंगे इसमें दो बड़े चम्मच सफ़ेद वाले तिल। तो सफ़ेद वाले तिल के बिना टेस्ट बिल्कुल नहीं आएगा। तो ये ज़रूर से ऐड करना दो बड़े चम्मच। और तिल का यूज़ हम अभी आगे भी करने वाले हैं, खाली इसी स्टेज पे नहीं करेंगे, ये तो तिल पूरा अंदर जा रहा है। जब हम इसे हम रोल करेंगे, बॉल बनाएँगे, तब भी हम तिल का पूरा देखते हो ना अनरसे के ऊपर पूरा तिल तिल लगे रहते हैं। तो ये देखो अच्छे से मैं इसको मिक्स कर ले रही हूँ। बहुत ज़्यादा इसको गूंथना नहीं है, इस बात का ध्यान रखना। बस आपने खाली मिक्स करके इसको पास पास ले आना है। और ये देखो बिल्कुल बॉल का जैसा शेप बन गया, बस ये सब पास पास आ गया है। सकते हैं। तो इसको एक साथ बनाने की कोशिश मत करना, इसको पहले छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर लेना। अभी जैसे इतना बड़ा पोर्शन तो मैं हैंडल नहीं कर पाऊँगी तो इसलिए मैं इसको चार से पाँच पार्ट्स में अपना डिवाइड कर लो तो मेरे कम से कम पाँच पार्ट्स हो जाएँगे। तो इस तरह से मैंने अब एक एक पार्ट को लेकर के आपने इस तरीके से रोल करना है। तो ले लो कोई चॉपिंग बोर्ड या जिसमें आप रोटी बेलते हो ना, वो वाली चीज़ ले लो और बस उसके ऊपर इस तरीके से आपने ऐसा लॉग जैसा बना लेना है, ठीक है। और फिर थोड़े से तिल लेकर के, तिल बिल्कुल बगल में रख लो कटोरी में और यहाँ पर ऐसे तिल बिखराते जाना। उसके बाद इस तरीके से ऐसे रोल कर लो। इसके ऊपर तो अच्छे से तिल आपके बढ़िया तरीके से चिपक जाएँगे। खूब सारे तिल लगा लो अच्छे से बिल्कुल। उसके बाद जब हम इसके बॉल्स बनाएँगे ना, तब भी और तिल लगाएँगे। देखो मैं और भी तिल अच्छे से लगा दे रही हूँ। उसके बाद ले लो एक चाकू और आपने इसको काट लेना है जितने बड़े बड़े आपने बॉल्स बनाने हैं। ये देखो तो बहुत छोटे मत रखना, ध्यान रखना, बहुत छोटे रखोगे ना तो बिल्कुल करारे करारे से हो जाएँगे। तो थोड़े से बड़े रखना, मतलब नींबू से छोटा साइज़ रखना, नींबू तो बहुत बड़ा हो जाता है। तो ये देखो, ठीक है, तो बहुत छोटे मत करना, इस तरीके से बना लेना, बस सारे बना करके पहले रेडी कर लो। और ये देखो बिल्कुल बढ़िया तिल मतलब अच्छे से ऊपर तक लगा रहना चाहिए, इतना ध्यान रखना। अगर तिल आपको कम लगे तो और अच्छे से लगा लो। तो मैंने सारे बॉल्स पहले मैंने बना करके रेडी कर लिए। ये देखो सारे पहले बॉल्स, क्योंकि बॉल्स बनाने में थोड़ा सा तो समय लगता है ना, तो इसलिए पहले बॉल्स बना के रेडी कर लो अच्छे से। और इसको बहुत मुश्किल नहीं आती, बस फटाफट फटाफट रोल करते जाओ, जल्दी जल्दी से बॉल बॉल्स बन जाते हैं। तो चलो इन्हें फटाफट से फ्राई कर लेते हैं। अच्छा, फ्राई करने में भी थोड़ी सी एक टिप है कि आपको इसको लो फ्लेम पे बिल्कुल नहीं फ्राई करना, ऑयल अच्छा गर्म होना चाहिए। जैसे आप पकौड़े फ्राई करते हो, पकौड़े फ्राई बिल्कुल वैसे ही बढ़िया। जब आप पकौड़े फ्राई करते हो ऑयल अच्छा गर्म होता है ना, पहले आप तेज़ ऑयल पे पकौड़े डालते हैं, उसके बाद फिर जब हल्के से फ्राई हो जाते हैं तब आप गैस को थोड़ा सा कम करते हैं। बिल्कुल ऐसे ही इसको भी करना है, पहले आपने तेज़ ऑयल में इसको डालना है, ठीक है। अब ऐसा भी मत कर देना कि धुआँ ही निकलने लग जाए ऑयल में तब डालो, ठीक है। तो जैसे पकौड़े फ्राई करते हो बिल्कुल वैसे ही आपने इसको फ्राई कर लेना है, पहले अच्छे गरम तेल में, फिर जब ये हल्के से जब इसका कलर ऊपर से थोड़ा सा चेंज हो जाए तब आप अपनी फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम पे ले आओ, ठीक है। धीरे धीरे करके इसका मतलब एक अच्छा सा जब कलर आ जाएगा ना, गोल्डन गोल्डन सा, गोल्डन सा क्या पिंक जैसा कलर आ जाएगा, डार्क पिंक जैसा तो बस उतनी स्टेज तक आपने इसको फ्राई कर लेना। ये देखो कितने बढ़िया लग रहे हैं, देखा कितना अच्छा सा प्यारा सा कलर आ गया है, बिल्कुल बढ़िया सा कलर आ गया है। तो बस इतनी आसान सी रेसिपी थी, इसे ज़रूर से ट्राई करो, आपको काफ़ी पसंद आएगी। मतलब और ये जल्दी ख़राब भी नहीं होते, इसे बना के एक बार रख लो डब्बे में भर के, और फीडबैक में ज़रूर से शेयर करना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लो ऐसी बहुत सारी टेस्टी रेसिपीज़ देखने के लिए। आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो रेसिपीज़ एट Random के नाम से। तो फटाफट से ये टेस्टी सा स्नैक बनाओ, पर्टिकुलरली इस बरसात के मौसम में, और ये अपना सावन का मौसम एंजॉय करो। सावन में ही ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं, तो इसे ज़रूर से ट्राई करना। टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है, बाहर से एकदम करारे। जब फ्राई करके निकालोगे तो आपको थोड़े थोड़े सॉफ्ट सॉफ्ट से लगेंगे, ठीक है, लेकिन उनको रख देना, ठंडे हो जाने देना, उसके बाद इन्हें खाना बिल्कुल एकदम मस्त लगेंगे, बहुत ही बढ़िया। Thanks for watching, bye bye.